नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कॉम्पिटिटिव भारत पर। मैं हूं अंबुज कुमार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रूट वर्ड्स के बारे में। रूट वर्ड्स के माध्यम से हम लोग कुछ शब्दों को याद करेंगे और ये भी जानेंगे कि रूट वर्ड आखिर होता क्या है। देखिए, इसकी ज़रूरत क्या है। आजकल या फिर हमेशा से आप देखेंगे कि एग्ज़ाम्स में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन आते हैं या फिर उसके अलावा एंटोनिम या सिनोनिम या कई माध्यम से आपको इन शब्दों को पूछा जाता है, चाहे वो एग्ज़ाम SSC CGL हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, bank clerk, PO, NDA, CDS, कोई भी एग्ज़ाम हो, एयरफोर्स, नेवी या कुछ भी, जिसमें भी ENGLISH के क्वेश्चंस आते हैं उनमें आपसे ये सारे शब्द पूछे जाते हैं। और ये जो भी शब्द मैंने लिया है ये ज़्यादातर पूछे गए हैं, इसलिए मैंने इनको इसमें ऐड किया है। दोस्तों, देखते हैं रूट वर्ड होता क्या है। रूट का मतलब होता है जड़। कोई भी शब्द जो हम यूज़ करते हैं वो कहाँ से लिया गया है, कैसे बना, उसकी मीनिंग कैसे स्पेसिफिक हुई, उसके लेटर्स कैसे बने, ये सारी चीज़ें। तो देखिए, रूट का मतलब होता है जड़। अगर हम उस रूट को जान लें, उस रूट का मतलब क्या होता है, तो वो जड़ जहाँ भी दिखेगी वो शब्द कहीं ना कहीं उस मीनिंग को कनेक्ट करता होगा। जैसा पहला शब्द हमने लिया है Democracy. अब देखिए, cracy, हमने पहला रूट जो लिया है वो है cracy. Cracy का मतलब होता है तंत्र या राज व्यवस्था। कोई स्टेट, कोई स्थान, कोई देश जिस व्यवस्था के अंतर्गत संचालित किया जाता है उसी को हम कहते हैं राज व्यवस्था या राजतंत्र या cracy. आगे देखिए, पहला जो हमने वर्ड बनाया वो बनाया है Democracy. डेमो का मतलब क्या होता है? डेमो का मतलब है लोक, लोग या जनता। मीन्स ऐसी राज व्यवस्था जहाँ पे जनता का शासन हो, जनता द्वारा चुना गया प्रतिनिधि उस देश पर या उस स्टेट पर शासन करता हो, ऐसी राज व्यवस्था को हम कहते हैं लोकतंत्र। नेक्स्ट वर्ड हमने लिया है Aristocracy. अब आप देखेंगे कि cracy जो रूट है वो कंटिन्यू चल रहा है और जितने भी शब्द इससे बनेंगे वो सब कहीं ना कहीं राज व्यवस्था को इंगित करेंगे। देखिए, Aristocracy, Aristocracy का मतलब होता है कुलीन तंत्र। ऐसी राज व्यवस्था जहाँ पे लोग पढ़े लिखे हों, बहुत ही कुलीन मतलब अच्छे संस्कारों वाले हों, तो ऐसे लोगों की का राज जब चलता है, ऐसी व्यवस्था को हम कहते हैं कुलीन तंत्र। Aristocracy, Aristocracy से आपको याद आ रहा होगा एक वर्ड बहुत ही फेमस है, एरिस्टोक्रेट। ये एक बैग वगैरह बनाने वाली बहुत ही बड़ी कंपनी है, अमेरिका बेस्ड कंपनी है एरिस्टोक्रेट। तो Aristocracy का मतलब होता है कुलीन तंत्र। नेक्स्ट देखिए, Autocracy. Autocracy का मतलब क्या है? तानाशाही। ऐसी राज व्यवस्था जिसमें एक ही व्यक्ति का शासन चलता हो, उसी की मनमानी चलती हो, ऐसी राज व्यवस्था को हम कहते हैं तानाशाही। नेक्स्ट है Bureaucracy. Bureaucracy का मतलब क्या है? Bureaucracy, ब्यूरोक्रेट, ब्यूरोक्रेट वर्ड तो आप लोग अक्सर सुनते होंगे। ब्यूरोक्रेट का मतलब होता है अधिकारीगण, मीन्स ऐसी राज व्यवस्था जहाँ पे अधिकारियों का शासन चलता हो, अफसरशाही चलती हो। अफसरशाही ये <clears throat> ज़्यादातर बुरी ही होती है। ये लगभग ये ज़रूरी नहीं कि किसी देश में इनमें से कोई एक ही तंत्र काम करता हो। जैसा आप देखेंगे हमारे यहाँ है तो लोकतंत्र, लेकिन अक्सर आपको ब्यूरोक्रेट या Bureaucracy देखने को मिलती है, अधिकारियों का शासन देखने को मिलता है। तो Bureaucracy का मतलब क्या है? अफसरशाही। देखिए नेक्स्ट वर्ड है हमारा mobocracy. Mobocracy, mob, M O B. ये देखिए, ये आजकल कई सालों से ये वर्ड जो है इंडिया में बहुत ज़्यादा यूज़ में है। मॉब, एम ओ बी। इस मॉब का मतलब क्या है? इस मॉब का मतलब होता है गुस्सैल भीड़, ऐसी भीड़ जो गुस्से से भरी है, लाव लश्कर पूरे हथियारों के साथ गुस्सैल भीड़ जाए और कुछ भी कर दे, जो उसकी इच्छा हो वो कर दे। ऐसी व्यवस्था को, जहाँ पे ऐसी व्यवस्था हो जाए उसे हम कहते हैं मोबोक्रेसी। आपने देखा होगा कि अभी कुछ दिन पहले ही महाराष्ट्र में दो साधुओं को मार दिया गया, लिंच कर दिया गया। उस लिंच के साथ हमने जोड़ा शब्द मॉब, जिससे बना मॉब लिंचिंग। मॉब लिंचिंग क्या है? भीड़ द्वारा किसी की हत्या कर देना, ठीक है। तो मॉब लिंचिंग का मतलब क्या है? गुस्सैल भीड़, ऐसी भीड़ जो किसी की भी हत्या कर दे, कोई भी गलत काम कर दे, उसे हम कहते हैं मोबोक्रेसी। ऐसी तंत्र, ऐसा तंत्र जिसमें भीड़, गुस्सैल भीड़ का तंत्र काम करता हो, उसे हम कहते हैं मोबोक्रेसी। तो नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? देखिए नेक्स्ट वर्ड है Anocracy. Anocracy का मतलब क्या होता है? अस्थिर सरकार। अस्थिर सरकार मीन्स, इसका भी उदाहरण आपने अभी हाल फिलहाल के दिनों में देखा होगा, महाराष्ट्र में ही आपने देखा कि कैसे कल तक कोई सरकार नहीं थी, सुबह में चार बजे मुख्यमंत्री फडणवीस शपथ लेते हैं, फिर इसके बाद दो दिन बाद सरकार गिर जाती है, तो फिर दूसरी सरकार बनती है, जो कुछ भी होता है। ये सारी व्यवस्था क्या थी? उस वक्त जो काम वहाँ चल रहा था वो कैसी सरकार थी? वो Anocracy थी, अस्थिर सरकार, मतलब सरकार में स्थिरता नहीं थी, कब किसकी सरकार है कुछ पता नहीं, ठीक है। इसको कहते हैं हम Anocracy. जब अस्थिर सरकार चले इसे हम क्या कहेंगे? Anocracy. नेक्स्ट वर्ड है एरिफ्मोक्रेसी, या फिर इसे रिफ्मोक्रेसी भी पढ़ते हैं। रिफ्मोक्रेसी का मतलब है संख्या बल पर शासन। अब संख्या बल पर शासन का मतलब क्या है? देखिए, इन वर्ड्स को याद करने से ज़्यादा इनके अर्थ को समझने समझना ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में आपको ये हिंदी नहीं आएगी। एग्ज़ाम में आपको एक लंबा सा सेंटेंस ENGLISH में डिफाइन करके लिखा हुआ होगा, जिसके बाद आपको चुनना होगा कि इनमें से कौन सा वर्ड उसकी मीनिंग को रखता है। तो ये आप तभी कर पाएंगे जब आप शब्दों की मीनिंग को समझेंगे। देखिए, संख्या बल का मतलब यहाँ विधानसभा या लोकसभा की सीटों से मतलब नहीं है। यहाँ रिफ्मोक्रेसी का मतलब है जैसे किसी स्टेट में किसी एक वर्ग या समुदाय की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाए और बाकियों की कम रहे, और जिसकी संख्या ज़्यादा है वो रूल करने लगे, तो ऐसी व्यवस्था को हम कहते हैं रिफ्मोक्रेसी। ठीक है, इस संख्या बल को आप लोकसभा या विधानसभा की सीटों पर से न जोड़ें, क्योंकि ये है संख्या बल पर शासन, जिसे ENGLISH में कहते हैं रिफ्मोक्रेसी। नेक्स्ट वर्ड है हमारा डेस्पोटोक्रेसी। डेस्पोटोक्रेसी का मतलब क्या है? तानाशाही। जी हाँ, ये भी एक तरह की तानाशाही है, डेस्पोटोक्रेसी। नेक्स्ट वर्ड है डायबोलोक्रेसी। डायबोलोक्रेसी का मतलब है शैतान का शासन। अब आज के समय में कोई शैतान या भगवान तो दिखता नहीं है, तो शैतान का मतलब क्या है कि बुरे लोगों का शासन। ठीक है, शैतानी प्रवृत्ति के लोगों का शासन जब चले किसी स्टेट पर तो उसे क्या कहेंगे? डायबलोक्रेसी। नेक्स्ट है जेरोंटोक्रेसी। जेरोंटोक्रेसी, अब देखिए जी, जी से बनता है grand, grand father, grand mother बोलते हैं आप लोग। तो grand, G for grand means, अब दादा दादी होंगे तो कैसे होंगे, जवान तो होंगे नहीं, ज़्यादातर दादा दादी वृद्ध ही होंगे। तो जी से बना ग्रैंड और जी से बना जेरोंटोक्रेसी। तो जेरोंटोक्रेसी का मतलब है ऐसी राज व्यवस्था जिसमें वृद्ध लोग शासन कर रहे हों, इसे हम क्या कहेंगे? जेरोंटोक्रेसी। नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैकिस्टोक्रेसी। कैकिस्टो, कैकिस्टो मीन्स बहुत ही बुरे, किसी समाज में जो सबसे बुरे लोग हैं उन लोगों का शासन हो जाए तो इसे हम क्या कहेंगे? कैकिस्टोक्रेसी, सबसे बुरे लोगों का शासन। नेक्स्ट है क्लेप्टोक्रेसी। क्लेप्टोक्रेसी क्या है? क्लेप्टो मीन्स चोर, चोरों का शासन। अब आप ये सोचेंगे कि जितने नेता हैं ज़्यादातर तो चोर ही हैं, तो क्या इनको हम क्लेप्टोक्रेसी कहेंगे? जी नहीं, नेता चोर हो बन जाए, नेता बनने के बाद या फिर जो भी हो, अगर वो चोरी करेंगे तो उसे क्लेप्टोक्रेसी नहीं कहेंगे। हाँ, Kleptocracy का मतलब होता है चोरों का शासन, जो चोर हैं वो शासन में आ जाएं, उनका शासन चलने लगे, तो ऐसी राज व्यवस्था को हम कहेंगे Kleptocracy, चोरों का शासन। नेक्स्ट है मीडियोक्रेसी। मीडियोक्रेसी का मतलब मध्यम, Medio का मतलब क्या? मध्यम, मीन्स मध्यम वर्ग, मध्यम श्रेणी के लोगों का शासन, न बहुत पैसे वाले हों न बहुत गरीब हों, जो सामान्य श्रेणी जैसे मध्यम श्रेणी जिसे कहते हैं उन लोगों का शासन जब चलता है तो ऐसी राज व्यवस्था को हम कहते हैं मीडियोक्रेसी, सामान्य या मध्यम श्रेणी के लोगों का शासन। नेक्स्ट है नियोक्रेसी। नियोक्रेसी का मतलब क्या? एन फॉर आप समझिए न्यू मीन्स नए लोगों का शासन, अनुभवहीन लोगों का शासन। नियोक्रेसी का मतलब क्या होगा? नवीन नए लोगों का शासन जिनका कोई पुराना अनुभव न हो। नेक्स्ट है ऑक्लोक्रेसी। ऑक्लोक्रेसी का मतलब है भीड़ का शासन, मीन्स ढेर सारे लोग इकट्ठा हो जाएं और उनका शासन चलने लगे। अब मॉब और ऑक्लो में क्या अंतर है? मॉब का मतलब होता है गुस्सैल भीड़ और ऑक्लो में ऐसी कोई बात नहीं है, तो ऑक्लोक्रेसी का मतलब हुआ भीड़ का शासन। पेंटिसोक्रेसी। पेंटिसोक्रेसी का मतलब होता है सर्वतंत्र, जहां सबको समान शक्ति हो। ऐसी कोई व्यवस्था फिलहाल तो नज़र नहीं आती। पेंटिसोक्रेसी का मतलब होता है सर्वतंत्र, मीन्स अगर भारत में 135 करोड़ की जनसंख्या है तो सबके पास समान पावर हो, सब एक बराबर हो, न कोई छोटा न कोई बड़ा, मीन्स पेंटिसोक्रेसी मीन्स जहाँ सर्वतंत्र चले, सबके पास बराबर की क्षमता हो, पावर हो। नेक्स्ट पार्टीक्रेसी। पार्टीक्रेसी का मतलब क्या है? दलों का शासन। ये तो वर्ड से ही क्लियर है, पार्टीक्रेसी का मतलब दलों का शासन। नेक्स्ट स्ट्रेटोक्रेसी। स्ट्रेटोक्रेसी इसको समझने के लिए आपको पाकिस्तान सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। आप जानते हैं पाकिस्तान में कई बार ऐसा हो चुका है कि वहाँ के सेना प्रमुख वहाँ की सरकार को गिराकर खुद पूरी कमान अपने हाथ में ले लेते हैं, तो इसे हम कहते हैं स्ट्रेटोक्रेसी, सेना प्रमुख का शासन। स्ट्रेटोक्रेसी मीन्स सेना प्रमुख का शासन। नेक्स्ट वर्ड है हमारा टिमोक्रेसी। टिमोक्रेसी का मतलब क्या? अमीरों का शासन। ऐसी राज व्यवस्था जिसमें जिनके पास ढेर सारी ज़मीन है, ढेर सारी ज़मीन जायदाद है, बहुत पावरफुल हैं, उनका शासन चले, ऐसी व्यवस्था को हम कहते हैं टिमोक्रेसी। हालांकि होता यही है, चाहे दुनिया की कोई भी cracy हो, शासन वहाँ अमीरों और महाजन लोगों का ही चलता है, ज़्यादातर ऐसा ही देखा गया है। टिमोक्रेसी का मतलब होता है अमीरों का शासन। और लास्ट में हम पहुँचते हैं वहीं जिसने सबको बनाया, थियोक्रेसी पर। थियोक्रेसी का मतलब क्या होता है? देखिए, थियो शब्द से थियो से निकलता है ईश्वर, मीन्स थियो जो रूट है ये कहीं भी दिखे तो आप ये समझ लेंगे कि ये शब्द कहीं ना कहीं ईश्वर की तरफ इसका अर्थ लेके जाता है। तो थियोक्रेसी का मतलब क्या है? ईश्वर का शासन। अब ईश्वर का शासन हमें प्रत्यक्ष रूप से तो किसी स्टेट पे नहीं दिखता, लेकिन हाँ ज़रूर है इस दुनिया में ईश्वर का ही शासन चलता है। मीन्स थियोक्रेसी ईश्वर का शासन। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको लगे कि ये वीडियो आपके काम की है तो आप प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.